अगर आपने अपने स्मार्ट फोन में प्रेजेंटेशन बनानी है तो कैसे बनाएंगे तो इसके लिए हम दो एप में यूज़ करते हैं पीपीटी बनाने के लिए स्मार्ट फोन में जो काफी ज्यादा यूज़ उसका नाम है गूगल स्लाइड जुमैने एक पहले सी वीडि यूज़ करेंगे डेट वाई स्वार कॉइंट तो आप क्या करेंगे यहां सर्च बॉक्स में PowerPoint फिल कर दीजी है वहां फिल करने के बाद अगर काफी साथ slides बनाई हैं यहां से आप उसको search कर सकते हैं recent में देख सकते हैं कौन सी recent बनाई है आपने और shared में जो आपने share की है existing जो बनाई है उसको open करना चाहिए यहां पर जा सकते हैं third option में फिलाल हम नहीं बनाएंगे तो उसके लिए plus पे click करूंगा में plus पे click करने के बाद सबसे पहले यहां पर देखिए option आ रहा है कि आप उसको कहां पर save करना चाहते हैं one drive में this documents में कहां तो फ्लाल इसको one drive में ही save करूंगा और नीचे देखिए यह इसके defense जो layout है कौन सी आपकी layout चाहिए यहां पर बने मनाई designs हैं जो आपको चाहिए वोन में से आप choose कर लीजिए तो यहां से जैसे मुझे चाहिए crop वाला style या और कोई भी आप लेख सकते हैं काफी अच्छे यहां पर styles हैं आप कोई भी style लेख सकते हैं तो मैं crop वाला ले रहा हूं इसको click करने के बाद एक create होगा तो create होने के बाद यहां देखे कुछ ऐसा option आ जाएगा तो यहां लिखने के लिए double tap करेंगे तो यहां पर जैसे मैं computers पे या online चलिए online जो यहां पर transactions आउस पर मैं बना देता हूं तो मैं यहां लिखा online transactions तो online transactions लिखके नीचे आप देख सकते हैं किस नहीं submit करनी है इसको आप double finger से side चोटा बड़ा कर सकते हैं यहां पर candidate अपना नाम लिख सकता है डिपेंड करता आपकी ppt कैसी है उसके recording आप details आड़ कर सकते हैं आप देखे यह तो होगी अब आप नहीं ppt लेना चाहते हैं कैसे लेंगे तो उसके लिए यहां देखे plus का option आ रहा है तो आप plus प इसकते हैं पहली title स्लाइड है दूसरी title परस content है तीसरा section है हैट दिफ्रेंसेशच चाहते हैं comparison चाहते हैं यहां पर fourth और fifth अवी है कि जो लिखते हैं नीचे देख 1976 कर सकते हैं जा आप नीचे जैसे मैं ने यहां लिखा ठानेट्टशन यह देखे नीचे covenant इस यहां पर मैं लिखे ठाई में ओन्य और दिखा रहा हूं आप इस पर डबल तो आप यहां से देखे बोल्ड इटैली कंडर लाइन सबसे पहले आपको स्लेक करना होगा जिसको आप चेंज करना चाहते हैं तो अगर आप से कोई गलती हो जाए तो आप साइज छोटा बड़ा करके उसको मूब भी कर सकते हैं यह देखिए यहां बॉक्स स्लेक्ट हो गया जब मैं क्लिक कर रहा हूँ तो इसको आप किसी भी direction में move कर सकते हैं अगर यहां से कोई color वेरा देना चाहें तो इसको select कर के आप color भी देख सकते हैं यहां से दिखे different colors है उसके बाद numbering दे सकते हैं 1,2,3 जो भी आपने देना है तो यह आपकी need है आपने कौन सी numbering वेरा द इसको आप जब इसको करेंगे reflection देना चाहें देखी reflection भी दे सकते हैं नीचे देखे इसकी reflection आगी तो ऐसे जब आप इसको use करेंगे धिरे-धिरे इसके styles को use करिए तो यहां से मैं back आगया तो यहां पर देखे और भी बहुत सारी options है ऐसे picture के बाद drawing, animation, slides हो देखना चाहें slideshow पे click करें यहां पर देखे for beginning आ रहा है from crunch slide आ रहा है अगर आप slide को hide करना चाहें hide भी कर सकते हैं जैसे अप सेम अपने laptop में desktop में जो PowerPoint आ यूज करते हैं सेम वैसा ही interface है तो मैं form beginning कर रहा हूं तो यहां पर जो mode automatic landscape हो जाएगा तो यहां से देखे मैं finger से आगे पिछे कर रहा हूं जितनी slides आपकी वह ऐसे आप देख सकते हैं काफी अच्छा यह interface आपको मिल जाता है phone में भी तो मैं यहां से back आ रहा हूं एक आप back आएंगे otherwise और options अपने activate करने हैं टॉपर काफी ज़्यादा options आप देख सकते हैं pencil बनी है यहां से highlighter भी ब tools आ रही हैं आप नीचे plus में से comment दे सकते हैं table insert कर सकते है picture कर सकते हैं यहां से text box ले सकते हैं जिसमें data where insert करना है तो काफी अच्छे tools वेर आपको provide करता है यह जो पॉर्पमेंट है सबको change करके top पर देखे यहां पर टिक का option आ रहा है यहां से आप टिक कर दीजे जो भी आपने changes की हैं वो यहां पर apply हो जाएंगे तो यह देखे यह slides बन गी तो यह tool slides है यहां पर आपको edit कर सकते हैं copy कर कर सकते हैं यह comment कर सकते हैं यहां से इसको share भी कर सकते है पिच्चराइब प्रेजेंटेशन जो भी आप करना चाहें सब कुछ करके अगर आप इसको save कर दीजिए उसके बाद यहां पर देखे शेर का option आ रहा है आप इसको share कर सकते हैं full document current slide जो भी आप करना चाहें यहां से कर सकते हैं, invite peoples on यहां से अलोग कर दीजिए इसको, उसके बाद आपकी जो invitation है आप इनको कर सकते हैं share कर सकते हैं, so friends काफी जादा useful process से इसको करके देखिए, कोई भी problem आती है आप comment box में comment कर सकते हैं, तो by default यह जो आपका, है आपका one drive में save हो जाएगा, जैसे मैंने आपको starting में बताया था, इसकी locations को करने में और भी कोई आप problem face करें, तो comment box में comment कर सकते हैं, so thank you friends for watching this video and for your available time